हाँ नमस्ते अकिलेश जी शुक्रिया ये करने के लिए हम लोग आज रजा साब के पाच पेंटिंग्स के बारे में बात करने वाले हैं मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है फिर भी मैं आप प्लीज मुझे संभाल लेना पाच बहुत ही प्यारे पेंटिंग्स है जो आपने मुझे भेजे 1983 राजस्तान का एक पेंटिंग है मा एक शांती बिंदू और वाइट फ्लावर तो मुझे लगा कि आपके साथ इन पाच पेंटिंग्स के बारे में पार्ट बाइपार्ट आपके नजर ये से आपको आप प इतना चाहिए यह मेरे फेवरिट पेंटिंग है और फाइनली आप मुझे आप मिल गए जो रजा फाउंडेशन के एक मेंबर हो तो तो बेस्ट आर्टिकुलेट एक्सलिनेशन आप मुझे जिस्स मेक में फॉल इन लव और व्यूवर्स फॉल इन लव विद पेंडिंग्स आपको अगर आपके लैपटाप पे वो इमीजिस है या आपके मैमरी में है तो इस यो उट केन्वी स्टार्ट विद इस ट्री इन लव इस प्लीज एक लाग अधिव फॉलोवर्स को टच किया है तो बहुत बड़ा माईल स्टोन है तो बहुत लोग देख रहे है आच्छल इस बात है आप लोग अच्छा शूरू किया है यह आप तैंक यू और इसको इसनी जो शिप मिल वह यह भी इस बात हैं और यह भी इस इसके लिए मैं आपको बढ़ाई देना कांगा और दूसरा मैं चाहता हूं कि हम लोग पेंटिंग विबाद शुरू करें तो महां लॉट से जबाऊंगा इस चित्र से शुरू करें और यह एक चित्र अपने में ररा साथ का मास्टर पीश कहा जाना चाहिए क्योंकि इस तरह का चित्र जो है उन्होंने बनाया बड़ी शुर्दत के बनाया और उसका इक दूसरा कारण यह भी है कि इस चित्र के साथ उन्हें जो सम्न है उसको उजाइगर करते हैं तो यह जो टरफ है अपने देश के प्रती और अपने मा के प्रती तो मा एक यहां पर मेटफर की तरह इस्तिमाल करते हैं रदा और वो देश के उसको रिप्लेस करते हैं और यह जो कविता है यह अशुप उपलबजियों के बावजूद उसकी माँ के लिए वो एक बेटा ही है और उस बेटे के सामने ये संकट है कि अगर वो लोट करती जा रहा है अपने माँ के पास तो माँ के लिए क्या लेकिना आता है और वो माँ को ऐसी कौन सी चीज है जिस जो पसंद आएगा हम सब को पूछ रहा है कि अगर तुम एक माँ के लिए वापस कुछ लेके आओगे तो क्या लेके आओगे तो वो अगेलिक खुझ से भी पूछ रहा है और उसको अपना व्यर्दता बोल्द भी गहरा कि ये संबenci किसी काम केने और उसको यह भी पता है कि मां को सिर्फ मैं चाहिए, मैं चाहूं, मेरा जाना ही उसके लिए सर्वर सभी चीजों का लौटना है, तो यह जो लौटना है, इसको लेकर के रजा के मन में जो एक कड़ब है, और जो बात में उन्होंने पूरी भी, साथ साल वो फ्रांस में रहते हैं, और फिर उसके बार अपने का लौटने हैं, तो यह जो लौटना है, रजा ने इस चित्र में बड़े खूपशुरे धंग से, लौटने की कड़ब जो है, खूपशुरे धंग से पींटी है, और हम देखते हैं कि इसमें रंगों का इस्तमाल भी उन्होंने, उन्होंने यह अपनी जो कलर पैलेट हैं, उसी तरह उनोंने किया है, और यह चित्र जोए अपने में उस कविता का क्रकटन नहीं है, वो एक्चुली उस कविता के रास्ते खुद का प्रकटन है और खुद की च्छाओं का प्रकटन है, और रजा जिसकों से रंग लगाते हैं, और हम नजर आते हैं, तिहें रंगों की यत्ता पसंद है, जो जानते हैं कि इस रंग की दीटर क्या है, जब आप रंगों के साथ काम करते हैं, तो एक कुई भी रंग जो है अपने कुझे प्रकट करता है, तो वो एक संदर्व में प्रकट करता है, आप उसके साथ कौन सा रंग तो रजाएक यस मामले में बहुत ही इस्ताद जो किस रंग को किस रंग के साथ लगाया जाका है इस जित्र में अपने है। छुत की इच्छाओं में अपने लोटने की इस्ता को और अपने देश प्रेम इस्ता को मतलब उनको जो एक relationship है ये एक बहुत ही दिलक्त था कि जड़ा साब फ्रांस में रहते वे भी कभी भी फ्रांसी सी पूरी तरह नहीं होगा है वे अंदर तक भार की रहे हम लोग जब पहली बार गौर्वियों में गए तो मैंने दिखा उनके घर के बगीके में तुलसी चोड है और उसको लगाया और इस वे बिग ये उनका समर्था उस था जो वहाँ पर गर्वियों में तीन मैंने चार मैंने के लिए रहने जाते थी वह बाकी समय वहां इतनी संद पर्टी हैं बर्फ किसी तो वह परिश में रहते थे तो उसमें वह सारे पहुदे खतम हो जाते थे जो लगाया तो जाकर के पहला काम मुद्ध का यही बता था कि वह तुलसी का पहुदा लगा थे अपने तुलसी चोगा तो यह जो एक रिलेशन सी उनका जो एक खमन बनावा था अपने देश को जिसको वह कभी भी नहीं बूलते थे वह इतना गहरा और इतना मजबूत था वो सब इस चित्र में निकल के आता है और हम बड़े ध्यान से अगर इसको को देखें तो एक एक डिटेल हमें उसमें नजर आती है और कविता के जो कुछ अंश हैं वो भी हमें यहां दिखते हैं जैसे वो इले घोडे का दिकर है उसमें तो यहां एक नीला घोड़ा दिख यहां की उँज सारी चीजों कई हैं आपने विख़ा रूप कहा मुझे आप से एक Óतब मुझे किसी ना किसी से तो पूचना था पूछने करें एक से पूछना मुझे इस पेंटिंग में राजस्तानी जैन पोथी जो मैनिस्क्रिप्ट होते हैं उनका एक अबस्ट्रेक्शन दिखता है उनका एक सिंपल मतलब अगर उनके कलर अप्लिकेशन देखें ऐसे लगता है कि जिस कंपार्टमेंटलाइज किया है से कांगरा शेली के जिए फेमेस रादा कृ सिंपलिफिकेशन या एप्स्ट्रेक्शन दिखता है यह आपने बहुत ठीक नोटिस किया है कि रजा की चिप्रों में गहरा प्रभाव मालवा की मिनीचर इसका दिखाई दिखता है और जब रजा बंबई में जहते हैं और पिंस ओफ वेल्ट मूजिम के मालवा मिनीचर का एक बड़ा सम्रद कलेक्शन है तो रजा उन चित्रों के साथ गुगू होते हैं और लगाता उन चित्रों को देखते हैं और इनका जो ग्रूप था प्रोग्रेसिय आर्टिस ग्रूप जिसमें सुजा एक कैटलिस्ट का रोल प्ले कर रहे थे तो सुजा क कारण जी रजा और हुसेन इन लोगों को जो भाकी कित्र कलावर्बार की जो कलाओं की जो फ्रोथ हैं उन से सीधा सम्मन बनाने का एक मौका मिलाता है और ये बहुत सही है अगर हम देखते हैं रजा की यात्रा में तो पाते हैं कि वो शुरुवात अपनी लेंसकेप से करत होता है और जब अजित मुखर जी की किताब शक्ती है तंत्र करके उस चेबाद रजा का ये नया रूप प्रकट होता है जिसमें मिनीचर के साथ इनका है ग्यारा सम्मन और साथ ही तांत्रिक काहच के साथ एक रिलेशन दिखाई दना शुरू होता है तो ये जो सिंबल्स उ सरकल है जो स्क्वैर है ये सब कंत्र से आ रहे हैं और इस सब को वो एक अर्थ मुक्ष करके अपने जो उनके जो रूड अर्थ हैं उनसे मुक्ष करके एक नया अर्थ प्रदान करते हैं रजा की सुरत बात कि हैं कि वो न सिफ रूपाकारों को एक नया अर्थ से नया हैं कि उन रंगों की भी नए इत्ता से हैं और नए धंग के उनको प्रसुत करते हैं मेरी नज़र में मुझे ऐसा कोई चितकार नज़र भी आता है ज़जा के पैरलेल जो रंगों का इस तरह से इतना जीवन के इस्थमाल दाता है तो मुझे आपको और एक बार अगर आप कभी आपकी दोस्तों के साथ जो कलाकार ना हो जो कल्चर सेक्टर में ना हो जो अलग एंजिनियर हो डॉक्टर हो अगर उनको आपको रजा समझाना हो या उनसे यूँ वांट टो मेक देम फॉल इन लव वित रजा जो आम आदमी है उनको कोई माइने नहीं है कि रंगों का अप्लिकेशन किस तरह हो जैसे अगर आप कोई मुजिशन हो और आप बोले कि जिस तरीके से किशुर कुमार या बीथोविन या बाक का जो कॉम्पोजिशनल स्केलिंग है जिस तरह से माइनर इंस्ट्रुमेंट्स यूज किया है ज जो मा है वो देश है जो भारत भी हो सकती है इस टॉकिंग अबाउट इंडिया इस सेंग माम मैं जब लौटूंगा या यह डायमेंशन कभी आप अच्छली मैं कुछ सीखा हूँ आज तो अगर मैं सिर्फ यह लौट आजागा अच्छाकिन अगर आप किस आम आद्मी को जो जो आर्टिस्ट नहीं हो जो क्यूरेटर नहीं हो जो म्यूजियम ढेक्टर नाहो जिनको नहीं समझ भाएट उनसे आप कि रजा के बारे में इस दर एनी अदर वरिजिन जो आप उनको इनों दोस्तों के साथ बैट एक इसमें मेरा एक अनुभाव लंबा अनुभाव है मैं मुजिब में काम करता था और मुजिब में जो लोग आके थी और लोग को इंटर्टेंड करना और उनों को अचेंड करना भी मेरा एक काम करना तो उसमें मैंने ये देखा कि जो साधरन गेटी है जो जिसका देखना जागा हुआ उसको मेरी दर्वत ने थी मगर जो ऐसा है जो बारती अपने फील का एक्सपर्ट है किसी साइन्स का मास्कर है या किसी जुलाजी में या किसी चेत्र का विशेशक भी है या कोई बड़ा अफसर है या कोई बड़े ओधे पर मौजूद एक गेटी है वो अपने को बिलकुल अशाय पाता था किसी भी चेत्र के सामने चाहे वो रजा का हो चाहे वो विवान संद्रम का हो या राम संद्रम का हो तो यह जो एक वीजूल इलिटरिसी है यह उस सो कॉल लिटरेट समाज में बहुत गही है और उसी वक्त अगर जो आदिवासी आते सिजाओं से वो रजा कि चित्रों को उतना ही इंजाय करते हैं जितना कि वो अपने चित्रों को प्रादे होते हैं क्योंकि उनके देखने पर कोई परदा डला नहीं था और यह जो शहर में रहने वाला पड़ा लिखा देखती है उसका देखना बादेश है वो इतना ज्यादा पूरुग्रा से भरा हुआ है अपने देखने को ले करके कि उसको अपने देखने पर धरोसा नहीं होता है और एक बैसाती की जरूरत है वो चित्रकार की रूप में आए या काईच की रूप में आए और उसको चित्र समझा देखने तो वो अपनी नजर से नहीं देखता वो दूसरे की नजर से उसे का चश्मा लगा था कि उस चित्र को देखने की कोशिश करता है और वो कोशिश में स उतनी ही देर होती है जितनी देर वो उस चिटर के सामने खड़ा, जिसके बाद भूल जाता है वापस तो यह वो राब कैनटेक्स्ट कॉनटेक्स्ट और कॉनसेफ्ट कॉनसेफ्ट के पीछे जो चाइट like quality है, जो देखना होता है जो purity है तीन बार रिपीट करता है। तीन बार रिपीट करते हैं। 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 और हिंडी की सविताओं के। उनका जीवन संबन जो है। तो मुक्ति बोथ को कई अपनी शित्रों में वो कोट करते हैं। तो यह सब कोट करना है। इसका यह नहीं है कि वहाँ जो फ्रेंच दर्शक है। वो इन चित्रों को ठीक ठीक समझ रहा है कि क्या लिखा है। क्योंकि यह तो दूसरी बास्ता है उनके लिए। तो उसके लिए वो सिफ टेक्शर मात रहा है। जो भी कुछ लिखा गया है वो एक ऐसा टेक्शर जैसा है जो लिटी के रूप में दिखाई ले रहा है। उसके लिए उसका कोई अर्फ नीै, उसके लिए वो जो चित्र है तो वही उसके अर्च में कुलता है। तो रदा साथ जो अपना संवन्द बनाते हैं अपने देश से वो इन कविताओं के रास्टे बनाते हैं इन मिनियेचर के रास्टे बनाते हैं और इनको अपने चित्रों में गहरी ज़दा दिते हैं और उनका पूरा इस्तमाल भी करते हैं और उनको पुनर परिभाशिद भी करते हैं ये जो मिनियेचर का फीलिंग है यह miniature का feeling भर उस किस्र में आपको दिखाई देगा किन्टू ऐसा नहीं है कि आप कहें कि यह miniature की नकल है तो यह जो और एक और चीज़ वो करते हैं कि miniature जो हमारे हाँ बनाए जाते हैं उसमें linearity नहीं है लियोनार्डो डपिंची ने जो प्रस्ताव रखा था हमारे देखने में जो आफ के लेंज से तो दूर की चीज़ें छोटी हो जाती है और पास की चीज़ें बड़ी जैसे कि हाँ जो दो parallel line जो है आगे जाके मिल जाती है जित्र में एक vanishing point होता है यह miniature में यह सब नहीं दिखाई है miniature में वो सारे blocks दिखाई देते हैं और एक ही समय में की जाने वाली कई क्रियाएं जो है अलग अलग जगा पेंट की जा रही हैं तो यह सारे blocks जो है उस काम में आते हैं कि यहाँ पर राधा और कृष्ण खेल रहे हैं बुली और यहाँ पर दूसरी ही तरफ राधा और कृष्ण नाश रहे हैं तिसी ही तरफ मतब ऐसे अलग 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 ताइम स्टैम्स हैं उसमें लीनियर ही नहीं है उसमें पैरल नहीं है तारे समय एक साथ वहाँ खड़ें तो वह पूपसूरत बात है जो रजा साब ने अपने चित्वों में ठीक ठीक समझी और उसको नए धंग से मेरे क्याल से हम अगर कहना चाहें उसे आधुनिक समय में अपनी आधुनिक्त के धंग से प्रस्तुत किया तो ये एक अधी तुरण बात करूं किया है तो ये एक अधी तुरण बात करूं किया है तो ये आज ये पेंटिंग थोड़ा और I fell in love with it a little more और एक और एक मैं जब भी इस पेंटिंग को देखता हूँ इस जिस्ट अमेज़ा है लेट शिफ्ट यह तुझ आफ पेंटिंग उफ यो चॊईस चूज है दर वाइश वाइट फ्लावर और शान्ती बिंदू और हाइं वाइट फ्लावर से हम शुरू करते हैं वाइट-फ्लावर मैं दे तक रहा हूँ बड़े खुब शुरुद प्रिंटिंग है रासआज पी और ये वो समय है जब रदा साब जो है टांस्फर्म हो रहे हैं फ्रम वो फ्रेंच लेंश किप से फ्रेंश लेंश किप से जामेटिकल जामेटिकल पींटिंग्स की तरफ आ रहे हैं जिसमें तन्तु का एक जहरा अनुभाव जो है शामिल दिखता है यह सारे चित्र जो है असी के दर्शक के हैं और उस वक्त यह जो एक्जिबिशन हुआ था इस एक्जिबिशन में रादा साब ने ज्यादा तर जो चित्र बनाए थी जो तिखाये थी यह एक्जिबिशन में देखती थी बंबी में उसमें ब्राउन और ब्लैक और टेरा यहाँ डिस टेरा सीरीज जहाँ पर वो सिर्फ ब्राउन इस्तमाल करते थे एक और एक और चीज की तरफ यह चितर इशारा करते हैं कि पश्चिमी चितर कला में ब्राउन कलर का गहरा एक खाने जब वो बच्चा सीथने जाता है कॉलेज में और चितर कला सीथना शुरू करता है तो उसको ब्राउन कलर से ही शुरू करता है एक ब्राउन कलर का वाश देना होता है और ब्राउन कलर से ही ड्राउन करना होता है और ब्राउन कलर इसकी बेसिक कलर जो एक धूसर ढंक से वहां के माहुल को भी प्रदर्शिट काता है जो एक तरह का डल माहुल है और सूरज भी ही माहुल है कोई भी कुछ भी उजड़ा नहीं है साल में से दस मैंने जो है वहाँ पर कुहरा चाहा हुआ है दुन्डे है बहुत डिप्रेसिव है स्थिंग थस्थियर है तो यह तारह उन चिट्रों में प्रो देखने को मिलता है डाल ब्राउन है इंडिया रिड है सेज बफ सब करें और ये पेंटिंग फ्रांस में ये पेंटिंग फ्रांस में प्रोड्यूस किया था उन्होंने यह सारे painting फ्रांस में किये थे मगर अब मैं जो कहा हूँ कि वो जो brown है ज़ादा के साथ चित्रों में वो brown उजला एक brown है बहुत ही चमकदाँ है उसके अंदर एक फिसके अंदर dull नहीं है उसमें एक तरह का charging effect है तेज है उसमें आलोग है तो यह उस तरह का डल नहीं है जो पश्चिमी चित्र सला में ब्राउन के इस्तिमाल के तारण दिखाई देता है यहाँ पर उन्होंने ब्राउन को फिर से एक नए रूप में अनुभाव किया और उसको मेरे क्यार से में इसको यह कहना जाना ठीक रहेगा कि उसमें मिनीचर के चित्रों की रौश्णी भरती तो यह वेरी नाइस बहुत खुशुरत मिलाब इस्ट और वेस्ट का यहाँ दिखाई दीता है जो वाइट फ्लावर और इसके साथ के और भी बहुत सारी चित्रे हैं उनमें हम देखत कर नाम वाइट फ्लावर इसलिए क्योंकि वह वहाँ पर वाइट फ्लावर मुझे दिखाई दे रहा है वह साथ कुछ पेंट किया है अगर आप उसको जिहां से देखेंगे तो वाइट फ्लावर नी सीन पैचे लगे हुए है वाइट कलर के जो कि फूल की पंखडियों की मगर वो पूल की तंखडियां भी नहीं है अगर आप जहां से देखते हैं तो उसमें तरह का कूड एप्रूच की दिखाई देता है और यह नाम किस ने दिया उन्होंने ही वही नाम देते थे रजासाब अपने चित्रों का शीशक बड़े चाव से रखते हैं और उने ही मतलब यह वाइट लावर तीज करते हैं तो इसमें देखने जाएंगे तो वाइट लावर महां मौजूद नहीं है मगर वाइट लावर का अहसास महां मौजूद जो रजासाब की एक बड़ी अच्छी बात है जब वह सौराश्च पेल करते हैं तो सौराश्च का चित्रन नहीं इसकाई देता है वहां पर पर वहां पर वह सौराश्च की फीलिंग फिलिंग मैं सौराश्च पर देख रहा है आप मुझे आप बताइए यहीं पॉइंट यहां पर हम अपने दोस्तों को जह Order और दे ढूसर के एं पर हमेरे दोस्त है उनको जब रजासाब के बारे में मैं यह point आप please can you elucidate can you explain this कि यह जो आपने कहा सौराश्टर का जो feel है आपके हिसाब से आप इसको शब्दों में कैसे बोल सकते हो यह जो feel है क्योंकि मेरे सामने अभी मैं 1983 सौराश्टर यह जो पेंटिंग देख रहा है इसको बहुत सुरत पेंटिंग है और उसमें जो हरा रंग लगा दिया है जनली राजाश्टाब भरे गांता इसमाल उनके दूसरे चुट्रों में ऐसा नहीं दिखाई देगा बहुत ही इसमें एक बहुत बिक्ता हुआ एक लेंस्केप का की किन्तो वो पेड़ भी नहीं है वो एक हर्याली है सौराश्कि की यहाँ पर ररा साब जो लेंस्केप बना रहे हैं सौराश्किका वो एक कोई छोटी सी जगवा नहीं है वो एक बिहंगम फिलिंग है एक बड़े इलाके की बात कर देखें है जो कि बहुत कैई छीं का अपन अपने जो भी वेजिटेशन है वो सारा कुछ है वहाँ हर उसको क्या शब्द होगे उसकी आत्मा बुलेंगे या उस चीज़ का एसेंस मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है but I totally understand what you are saying but I अगर जब जब कोई सुनता है बाहर से उनको लगता है कि हम लोग दिवाने बात कर रहे हैं मतलब यह सब यह एब्स्ट्रेक्शन और स्पिरिच्वालिटी सेल्फ इंप्रेशनिस्म यह बहुत दिवानी कॉंसेप्ट है यह कॉंसेप्ट हम कलाकार लोगों को समझ में आती तो सही में किया तो आप पूरे अब्स्रेक्शन को अनलॉक कर रहे हैं और जो कि एक मुश्किल काम है वह इसलिए भी है कि हम एक दूसरी भाशा का काम एक दूसरी भाशा में चाहिए जो चित्र है वह देखने का देखने की एक वह वीशल लैंग्विज और उसको देखा जाना हैं इसका एक चोटा सा उधारन में आपको दूंगा कि जब हम कोई बहुत ही एक ऐसा अद्भुद द्रश्ची देखते हैं तो हम अपने दोस्त को कैसे बतलाते हैं कि यान मैंने एक बड़ा अजीब सा द्रश्ची देखा तो यह जो अजीब सा देखा आप इसमें बहुत स है जी फीलिंग उसकी आजाती है कि वो ही वो जो देखा है उसको बताया है नहीं जाता है और बोले तू जाना और तू भी दिख लेना हां मगर हर कॉंसेप नोट ऐसे शुरू ना हो सकता ऐसे थोड़ी शुरू होगा कि यह मैंने बहुत ही अजीब पेंटिंग देखा इसको कुछ रेफरेंस रेलेटिविटी के साथ उसको एक्सपेंड़ तो करना पड़ेगा वरना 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 वह जब हम यह कोशिश करते हैं तो मैं अपने अनुभव से बतलाऊंगा और वह सकता है कि वह अनुभव जो है दूसरे के पास नहीं है तो वह जो मेरा बतलाना ह और उसके लिए वह पेंटिंग उसी तरह से एक अजूबा की तरह ही रहेगी जब तक कि वह खुद न देख और उसका देखना वह उसका अपना व्यक्तियत देखना होगा उसका मेले देखने के कोई सम्मण नहीं होगा यह पेंटिंग भी फ्रांस में बना है यह पेंटिंग भी फ्रांस में बना है तो अगर फ्रांस का कोई भी व्यक्ति और उन्होंने अगर किस कोई अगर मैं सौराश्टर गया हो ऐसा ही है मतलब अगर मैंने आख बंद किया और सोचा भी एक बार भी सोचा तो यह पेंटिं perfect abstract मैं समझा नहीं सकता लेकि ये है ये ही है ये ये answer है अगर मैं आखे बंद करता हूँ और अगर मैं ये एक सोच है तो इतना perfect कैसे उन्होंने transfer किया अपना एक idea तो मैं भी लेकिन मैं ये समझा नहीं पाता मेरे किसी भी दोस्त इस अंजाने के परे की चीज़ है और ये जो transformation है रज़ा साब ने जो किया है तो ऐसा भी मुझे नहीं लगता कि रज़ा साब ने पूरा सावराश के गुमा है उन्होंने भी कुछ हिस्से जरूर गुमे होगे और उसको feel किया होगा और उस अनुभाव को उन्होंने अपने साथ पकने दिया होगा और एक समय बाद वो इस canvas के उत्रा तो उसमें जब वो सौराश्ट बना रहे तब वो सिर्फ सौराश्ट भरने वो बिल्जय चल भी है वो सतुड़ा भी है वो नाजस्तान भी है अपना जो देश उन्होंने देखा है सारे देखने को एक जगा वो लिया है और एक समय में ऐसा पेंट करते करते एक समय ऐसा आता है जब आप कुछ भी उस पेंटिंग के आदेशों का पालन करने लगते हैं जिसमें वो चित्र आपको बतलाने लगता है कि मुझे ऐसे करो तो वो तो प्रेएक आप एक ट्रांस्वार्म हो जाते हैं आप एक दूसरी दुनिया में प्रवेश कर जाते हैं जहां पर आप सो कोई हक नहीं जाया पर आपकी कुछ नहीं चलती है और फिर आप एक माधिम की तऱ आम पर रहें तो यह चित्र है जिसमें रजा साथ जो है दूसरी दुनिया में चले जाते हैं और पेंट करके लौत आते हैं एक समृति के सकते हैं इक समृति है कल्पना सब्सक्राइब में हमेशा सव्च समय होगी तो हो जो समय है जो चित्रकला है वो हमेशा श्पेस व्टाइम थी भीच में स्पेस को डिल करता है और जिन चित्रों में समय बुनने की कोशिश की जाती है वो चित्र, आप देखेंगे कि वो बुरे चित्र होते हैं coster लिग पस्दाख curator है। और यहां पर रजगा रधासाब या स्वामिन आताम या हुसान जयते कुछ गलाकाइब हैं जो स्पीस को चित्रित करते हैं और समय उसमे अपने आप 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 जाता है तो ये सौराव शिनामक समय है ये रधा की कल्पना का समय है बहुत ही बहुत ही अच्छे से एक्स्पेंट किया आपने चीर अभी जाते हैं अभी जाते है राजस्तान पेंटिंग 1981 पे जो दर ब्लैक बॉर्डर के साथ और उपर चार बिंदू कोने में यह पेंटिंग का नाम राजस्तान है बलकी इसको मैं यह भी कहना चाहूंगा कि रदर साथ से जारा जानि उनकी जो पत्नी उनकी जो पत्नी ती जानिन के लिए राजस्तान जानिन को बहुत पस्तन था और वह जब भी तुष्टान आती कि रदर के साथ तो वो लोगों का एक ट्रिप जो है आपका वीडियो चलागे हाँ, let's come back मैंने डून डिस्टर वाला पून कर रखा था होता है, होता है मैं पको सिखा दूँगा बात है, anyway, yes तो हम लोग वापस गया वही फोन वाला फोन चक्तर गया हम लोग वो जनीन और रजा साहब राजस्तान राजस्तान जाती जाती थे और राजस्तान के कई शहरों का उन्होंने मतलब अपना समय के जाना बाहरा है करके दस दिन पंदा दिन जो भी है और इस तरह राजस्ताब में 26 पेंटिंग करें हैं राजस्तान का शीशक हैं और वे अपने में एक दूसरे से बहुत अलग चित्र हैं इसलिए हम देखते हैं कि इन चित्रों में वो राजस्तान शीशक तो दे रहे हैं मगर वो राजस्तान नहीं है फिर वो उस राजस्तान की फीलिंग है उस राजस्तान की फीलिंग है फीलिंग है और बलकि चित्र तो राजस्तान का इसा है जिसमें बहुत सारा जूमेटरी है इतना फ्री नहीं है तो यह चित्रा आप देख रहे हैं वो बिलकुल यह अलग बलकि जो 26 चित्र हैं 26 के 26 एक दूसरे से बहुत अलग है और जो सब्सूरत एक चित्र है राजिस्तान का जो भारत मौन के कलेक्शन में हैं जो मैंने पहली बार देखा था वो अपने में और दि दिल्चस्प चित्र है जो अपने में बहुत दिल्चस्प चित्र है जिसमें आपको यह लगता है कि एक मिनीशर पेंट कर दिया है आधुनिक खंग से और वो बहुत पेंटिंग है जो इन 26 के वामारे पास फोटोग्राफ नहीं जिन राजस्तान का उसमें वो नहीं तो इस मात चित्र ज्रशादा ताहब ने अपनी राजस्तान के प्रती जो भी उनका उपना है किन्टू उनका तो राजस्तान का लेंश्केप नहीं है road का झांओ जिस्का या उन जगहों पर जो उनोंने जा पक भीक है उन्होंने नहीं कर दिया रहो है नहीं उसके खिलाफ ही रहे चुछ से हम देखते हैं तो वह जब लेंस्केप कर रहे है 1940 के दशक में तभी वो इंप्रेस्टन संग से लेंस्केप कर रहे हैं क्या आपको इस पेंटिंग राजस्तान पेंटिंग देखके क्या आप उनके पेंटिंग स्टाइल या टेखनीक के बारे में कुछ एक्स्पेंट कर सकते हैं जिससे हमको इतना ब्राइट स्पॉटलाइट मतलब ऐसे जैसे की पीछे से सूर्य आ रहा हो मतलब एक एक ट्रांस्परिंसी है उसका जो जो कलर का जो saturation है जो इस जिस इस क्वालिटी है पेंटिंग अगर ये गिटारिस्स रहते है या मुजिशन रहते या तो ये जैस्ट मुजिशन रहते तो इस इस लाइब का कंट्रोल ओर लुमिनोस्टी और कलर, तो ऐसा कुछ नहीं जो आप स्टुदेंस को जो आप स्टूदेंस को या तो यह जो एक आलोग उनकी चित्रों में दिखाई देता है वह हम उसको वह अपने धंक से पेंट करते थे कि जो सफेज जगह है यहां पर सफेज चूटा है तो वह यलोग सा दिखना चाहिए तो वह एक यलोग वाश पी देज़े से चित्रों में जो एकदम फर्क आया है जब उन्हीं सुट्रेशक में वह जाते हैं बरकले पढ़ाने के लिए बरकले उन्वाइट करती है और जहां पर वह ज़्यादा समय नहीं रहते हैं इसके साथ म मेरा काम नहीं है पढ़ाने का इन्टो 1907 में एक्रिलिक कलर की खोज हो चुकी थी और जब यह वहाँ जाते हैं तो उनको वह एक्रिलिक कलर मिलते हैं और उसके बाद उन्होंने कभी भी ऑईल में नहीं किया ओमाइग उस वक्त यह ट्रांसिशन पेंटिंग है यह जो समय है यह समय है तो यह जारा क्या जारा की थीवन में जो पेंटिंग में जो एक बड़ा बद्दावाना है उन एक्रिलिक कलर के कारण आता है जो उनके पैशन को ठीक से होल्ड करता है जोकि हम रोसिसदेखते हैं जब हम ऑईल पेंटिंग करते हैं तो आप वोसाल पर में एक पे करते हैं और उसको आपको उसी दंग के फॉलो करना पड़ता है वो स्पॉंटेनिटी मैच तो यह जो स्पॉंटेनिटी है और यह जो उनका अपना पैशन है काम करते जाते हैं उसको ठीक ठीक होल्ड करने का काम एक्टिलिक कलंस्ट ने किया और उसके बाद करते रजा के चित्र जो हैं उसमें हमें एक जबर्दस स्टेंज देखते हैं और कुशी के कारण मेरे ख्यास से यह जो ड्रमेटरी शुरू होती है और इन सारी चीजों में एक बड़ा बदलाव आता है एक चमक आती है आलोग देखाई जिना शुरू होता है रंगों का वैसा इस्तमाल भी देखने को मिलता है जो ऑईल की तरह है और वैसा भी जो वाटर की तरह है तो रजा उस मीडियम को भी एक्स्प्रॉइट करते हैं और एक्स्प्रोर करते हैं और बड़े खुशुरे धंग के उसको सार लेते हैं तो वो जो मीडियम है रजा का गुलाम बन के उ हम देखते हैं कि अपने शिप्रों में वह बहुत ठीक ठीक उसका उप्योग करते हैं और कोई कलाकार इतना सुन्दर ढंग से एक्रिलिक का इसमाल करता होगा इसमें मज़े संदी है कोई तो होगा होंगे मगर वह ज्यादा दिखाई अगर हम देखें उसकी जो प्लास्टिस सिटी है अक्रिलिक पेंटिंग की हां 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 उसकी जो उसकी संभावना है उसको नहीं खुलते भी दिखता कोई और कलाका मरें सब बहुत अच्छी से करते हैं उसको जहां पर जहां और ऑई की तरह इस्तेमाल करना है वो ऑई की तरह चते हैं जहां पर वाटर किलर की तरह और इन दोनों का जो सम्मिशन उनके चित्रों में बनता है उस वो चित्र जो है पिरकुल एक डूसे लेवल पर जा करके दर्शत के सामने खड़े होते हैं तो राजस्तान पे कि हम यह यह जिए पहुत सँनी है मतलब मुझे पसी ना आ रहा है मतलब इस लेक इस उसमें एक टेंपरिचर है मुझे एक जो ब्लैक स्टोन है जो इनो जो, मतलब, जितने, जितने wait percentage की, हरयाली होती है राजस्तार में, उतनी ही percentage की हरयाली इस पेंटिए। उतनी ही लिखाई रिछी है, तो, एक, एक तरीके से, there is like a, I don't know, this is like a heat map, it's like a heat map, it's like a, मतलब, एक, graph है, मतलब, पता द Sinn दे, बाप मुझे सब्सक्राइब और ये एक आते कि वह एना किसी जगह का चित्रन की तरफ महसूस किया जा सकता है राजस्तान के गाउं में भी और राजस्तान के शहर में तो इन दोनों को वह बिला लेकिंग बड़े वातावरं के लिए इनवारमन वातावरं तो आपके बहुत अच्छे सी ख्याल रगते हैं कि वह एक द्रश्ची चित्रन भरना हो वह एक कांट्रिक पेंटिंग भरना हो वह एक ऐसा चित्र भी नहीं हो जो कि एक रिप्रेजेंटेशनल चित्र हो और जो रजाते अपने होने को बतला रहा हूं मतलब यह सब चीजें तरह साथ उसमें बड़े अच्छी घंडल करते हैं और इसी दिए चित्र जो है अपनी स्वेट्ता में खड़ा हो जाता है और वो दर्शक वाकषित करता है जब वो जब तक कि हम अपना अनुभाव तीन सो प्रतिशत ना उसके अंदर डाल दें कोई चि जो है दर्शक को आकरशित नहीं करता है आप इस सॉरी नहीं मैं पूछ रहा था कि जिस तरीके से माक रौत को साइट वांबली या जैक्सन पॉलो के बारे में लिखा जाता है वैसे भारत में वो जो सोच है वो आम जनता तक क्यों नहीं पहुचाई गई है या इतना इतना उसकी जो जो जिस तरीके से एक आइकन बनाया जाता है या इस तरीके से उनकी आइडियाज रिले कर एक मार्दियम से उस तरीके से रजा साब को लांच क्यों नहीं किया था इंडिया में क्योंकि इंडियन इमेजिनेशन में इंडियन इमेजिनेशन में एब्स्रैक्शन मे पेरे हिसाब से या तंत्रा पेंटिंग्स के द्वारे पहले से यह कॉंसेप्ट थे लेकिन उसको वेस्टर्न लॉजिक और एस्थेटिक्स और एथिक्स और इनो वेफ सींग के लिजिए उसका एक बड़ा कारफ यह है कि मतलब हमारे आप उनिस्टो सेटालिस आजादी की बा से मतलब यह कौन करें आज हिस्टोरियन है तो वो कुछी एक दूसरे राक्ते पर चले जाते हैं उनकी कोई दिल्चस्थी नहीं है और अगर हम देखेंगे तो मुल्क राजानस्त और आनुमार स्वामी के बास और इन लोगों के काम को अगर हम देखते हैं तो उन्होंने अ हुसेन और अमरिका शेली का दिकराता है उनकी लिखने में मार वो भी इतना कम है कि आप उसको क्रिटिसिजम की तरह नहीं देख सकते हैं वो एक उलेग भर है कि यह कुछ लोग हैं आपर जो कॉंटिंप्रारी आर्ट में कुछ बढ़िया कर रहे हैं वगेरा मगर आप हिंदुस्तान में एक भी आर्ट्रिटिक का नाम नहीं लेता हैं जिसमें अपनी रूचिश है कि तुछ आ लाकर एक कुस्तक या एक आर्टिकल भी लिखा हूँ जो जब यह सब नहीं है तो फिर इसके लिए हम देखते हैं कि हमारे हाँ जो आर्ट की नाम पर हमें देखने क मिलता है और या जो लोग उसको प्रेक्टिक कर रेंड़े होते हैं तो उसको कोई भी खरी सकता है पैसे देकर कि लिखवा सकता है और वो लिखते हैं और लेटे भी हैं उसमें उनकी कोई गलती भी नहीं हो उनको भी अपना डीवन चलाना है तो जब ऐसा होता है तब फिर करप्शन का एक एक एंट्री हो सकती है उसको प्यॉरिटी डिजॉल्व उसको कमिट्मेंट भी नहीं किसा है तो वह सकता है कि गायतोंडे के लिए भी वही टेक्स इस्तमाल करता हूं जो एक सपलाल के लिए करता है मुझे विश्वास नहीं हो रहे हैं आप इतने आप इतने को ट्रांस्परेंटली बोल रहे हैं हां और मैं तो यह भी देखा है कि एक बड़े आर्टिक्ट्स में एक आर्टिकल जो है अपना लिख के रखा हुआ था और वही सारे चैटलॉग मे लिए तो उसमें नहीं किसी के लिए थी कि वह उन्हों कोई आप इन्सका नहीं नहीं देखाएं तो आप इसमाल कर लो किसी भी आर्टिस्ट ने उनको 20,000 रुपे देढ़े तो वह पिछले आर्टिस्के नाम काटके उसको नाम लिख कर तो उसको फोटो कॉपी बिश्वेत और आपको लगता है कि अगर चल रहा है तो एंड में हम इनद में हम इन अधी और नरी पॉबलिक ओफ दिस कंट्री गर्टी जेनल पॉपुलेशन देटोंट केर अबवाट आट तो इसे बिकाश उसमें पहले थे ही एक धोका शामिल है तब फिर वो कैसे किसी को प्रभाव करते हैं । मैं इस जो लेखन की अपनी सचाई है वो भी तो आकर्शित्शिर थिर पांटक को इस ऐखर की जो अपनी सचाई है वही आकर्शिदा की तरसत को तो अगर वो नहीं तो उसकी दिल्चस्पी भी नहीं तो इसलिए हमारे हाँ तर कोई आर्टिस्ट है नहीं तो इसलिए मैं देखता हूँ कि बही दुनिया के आप पंचेत्र कला का संसार देखें तो उसमें हमदास की तरह का कोई पेंटर नहीं हुआ मगर इनके बारे में बात नहीं है मैं भी यह पॉइंट पर मुझे भी थोड़ा गुस्ता आता है यह यह ऐसा मतलब एक इंडिपेंडेंट पर्सपेक्टिव लेंस ओपिनियन कोई लिखना नहीं चाहता है सब लोग सेफ खेल रहे है किसी को औरिजिनल को किसी और वो उनकी अपनी जो है अपना इजिंड़ा है अलगी है और मतलब ऐसी बहुत सारे आपको आप क्रिटिक मिलते हैं जिनका भाशत अधिकार है किन्टू इंटिग्रिटी नहीं है तो उनका लिखा जो है वो इन्वैलिड है हर आटिस की लिए लिखावा इन्वैलिड तो आपको मज़ा ही नहीं आता है आपको ऐसा कुई कि ऐसा एक भी आर्टिक नहीं है जो आपके फिलाफ एक शब लिख दे और आपको कैड़ेट्स अपड़ों है कि आपकी तारीक कर दी तो आपको कैड़ेट्स बन गें प्रहसा नहीं हो एक भी नहीं है उतना पावर्फुल उतना कमांडिंग अगर उसकी रूची है आपको पॉइंट है मैं याद रखूंगा मैं इस पर काम करूंगा अगर एक लाख लोग सुन रहे हैं अगर हमारे प्लाटफॉर्म पे अभी है दस लाख इंप्रेशन्स है और एक लाख एक्टिव यूज है तो मेरा मुझे बहुत इमेल आता है लोग बोलता है कि भाई सच बोल अभी मेरे दोस्त जो कलाकार लोग है वो भी बोल रहे हैं कि भाई सच बोल दूद का दूद पानी का पानी जितना जल्दी हो गया आगे जाके सबकी भराई सबको भराई होगी आगे मतलब आजकल की पीडिश के लिए हम लोग यह टॉपिक हम अलग यह इस रजा साथ के साथ मिक्स नहीं करेंगे हम लोग अभी एक आखरी पेंटिंग जाते हैं शांती बिंदू दुनिया में हर योगा स्टूडियो इंडरनाशनल कौन से भी योगा स्टूडियो कौन सा और किसी को भी कुछ भी spiritual related concentration related करना है उसका जो image है इंडरनाशनल इमज उसका जो father of image है वो रजा साब का ये जो बिंदू सीरीज है इतना इतना iconic visual है लेकिन उसको मेरे हिसाद मैं यॉरप पुरा घूमा हूँ मैं मेक्सिको गया हूँ मैं यूएस गया हूँ पुरा मैंने जहाँ जहाँ भी योगा स्टूडियोज देखे हैं या किसी को भी थोड़ा थोड़ा लोग बोलते हैं कि मैं जेन स्पेस में हूँ या मैं अभी थोड़ा मेडिटेशन करता हूँ उनके पास इस इमिज और इस सीरीज के पेंडिंग का के आस पास के रिमिक्स्ट वर्जिन्स है ही है है ही बिल्कुत ही है और अगर आप आपको ध्यान हो और बलकी मेरे क्याल से बिल्डू एक ध्यान केंडिस करने का सबसे अच्छा शुरुवात ही वो है और रजा साथ की साथ भी ऐसा बच्पन में हुआता कि जब स्कूल में पढ़ते थे तो जहरे वो उनका ध्यान पढ़ाई में नहीं था एकागर नहीं होते थे फोकस नेके केल में और भागना और यह सब उनके चलता रहता था तो उनके एक टीशेर ने दिवाल पे एक बिंडू ड्रॉ किया और कहां कि तुम इसको देखो यह सच है यह सच है यह यह बनाई हुए बात है मतलब यह फोक्ट यह बनाई है सच होगी हम लोग उस स्कूल में भी गए जहां पर उनके साथ यह बाता दमों में तो यह जो कॉंसेंट्रीशन बढ़ाने का कुई जो इकमात्स तरीका है पूरी डुनिया में वो यही है कि किसी एक बिंडू पर आप अपना ज्यान किंजित करें और यह रजा साब को एक आम टीचर ने कॉंसेप्ट चुली है मतलब हमारे देश में एक कॉंसे भी व्यक्ति को कॉंसेंट्रेशन के एक टीचर ने उनको एक बिंदू का यह जो कॉंसेप्ट है हमारे कल्चर में एकसेप्टिड है कि कॉंसेंट्रेशन बहुत उसको उसको उनको तो सजा की तौर पे कि आप यहां बैटो और यह दिवाल के बने बिंदू को ध्यान लो तो तुमारा मतलब भागना दौरना फूल छोड़के भागना यह सब बंद होगा उसका असरी हुआ कि यह दरताफ फोकस हो गए और यह जो बिंदू सीरीज उनकी शुरू होती है यह उनके अंतिम समय की सबसे अपनी पसंदीदा सीरीज है जिसमें उनने बहुत सारे काम किये यह नाइटीन नाइटीन नाइटीज में किया है हाँ मतलब यह नाइटीज के बाद उनके अंतिताफ बिंदू सीरीज और सी मोस्क्रिन आइटीन और यह जयामेट्री से उबजी और यह कंत्रा से उबजी एक विचार बिंदू की तरह शुरू होती है जहां पर वो बिंदू पर वो अपने को केंडिज करते हैं और लगातार सी बिंदू से रिलेटेद ही चित्र बनाते हैं जो की बहुत तरह क्यों होते हैं हो बहुत खुब्सुरूत होते हैं उसमें कॉंसेंट्रेशन यह जो आपके पास शांती बिंदू है इसमें कलर स्कीम भी वाइट और यलो इस और ऑफ वाइट ग्रे इस तरह के उसमें रंगों का इस्तमाल है यह एक प्रेज आया था आपके जीवन में एक कुछ पांसाल का समय का इक्रीश था जिसमें उन्होंने अपने चित्रों को अपनी रंग की जो पैलेट की उसको बदल करके अपने को फूकस किया था इस तरह के रंगां की तरफ जो सफीर हैं यलो हैं ग्रेज हैं और उसका एक बहुत ही उजिला स्वरूप उन्होंने वहां पर एक से और उसमें एक सूरज की तरह बड़ा सा बिंदू है बीच में और फिर उसके रेजिनेंश रहे हैं जैसे अंत्रिक हैं खूंती वी लुप्त होती वी लहरे होती हैं उसका रगां तो यह जो शीरीज में जो शांती बिंदों में जो वाइब्रेशन है जिसमें और सरकल से और बीच में एक सिस्ता जो है जहरा हो जाता है तो यह एक नई कलर पैलेट जिसको रहा साब ने अपनी ही ढंक से इसको बढ़ता है यह जो रंग पैलेट है यह बार में कहीं दिथाई भी दिश्टी है और उनके जित्रों में गाधी वाले स्वीज में आखरी जो उनके रंग वापस अपियर होते हैं और जो एक बहुत ही कलरिस्ट है वो अचाना के इतने शांत और इतने सफीद और इतने मगर इसमें भी यह सारे रंग में वो डल नहीं है यह बहुत ही उचले और चमकता साफ सुटरे कलर है जो रज़ा साब की अपनी खास्रीजी है और यह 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 पेंटिंग इड़ सेम्स की वह बहुत मचवर हो गया कि उनका जो कलर अप्लिकेशन है यह जब वो जवान थे तब उनका हाथ बहुत ही फोर्स फुल था और जब जैसे मेभी आजी बिकेम ओलडर दू यू फिल एक बिकेम अलिटल मोर प्लोड प्लोड प्लो गोला की जरे में अजम है वा हा यू यह जब झांपिज यू जब एक प्रचिव लावा की कि नियू जवाल है था बड़ कर रचीबो बिकेमें आखट इस मेरेशन है वी दो आब प्लोडे लिए यगि जो यू खियू ऑन अविन को वे बिकेम अब अब आपको सच सच बोलता हो, मुझे लगा कि रजा साब ने बिंदू थोड़ा जादा ही किया, मतलब रेपेटिशन बहुत था, मुझे से लगा कि जब मैं यंगर था, जब थोड़ा रिस्पेक्ट कम था मेरे में, यह आर्टिस रजा साब बार बार वही पेंटिंग र कर रहे हैं, और फिर बाद में जब जैसे मैं भी पेंटिंग करता हूं, मुझे से एक, एक मचारीटी आते है, वह एक एक आइडिया को रिफाइन करते जा रहा हूं, तो ऐसा, I reduced my judgment, मैं सुनने जादा लग रहा हूं, तो मुझे आप से सुनना है कि, अगर कोई आप से कहें कि, रजा साब ने रेपेटिशन बहुत किया है, और बहुत लोगों ने कॉपी भी किया है, पूरा एक टाइम था जहाँ पे, एक आक्शन हाउज ने, इस बिन अक्यूज़ अ आप कोपीइंग मेनी वर्क्स और वाटवर, तो यह जो यह जो रेपेटिशन का पॉइंट है, आपको आप उसके बारे में कुछ कह सकते हैं, बिन्दू सीरीज के इतने बिन्दू पेटिशन है, यह रेपेटिशन मनुश्य की कमजूरी है, मनुश्य आना जाती की कमजूर और अगर हम देखें, तो हमारी अब बिन्दू में यह रेपेटिशन लगातार मौजूद रहता है, हम किसी बच्चे को अगर कोई सीज बताते हैं, तो एक बार ने बताते हैं, पचास बार बताते हैं, और जैसे कि तंत्रा में भी एक होता है जंग, कि आप यह श्रोग जो कि आपको फिर से एक लाग बार बोलना है, तब आपको वो सिद्धी हासिल होती है, कि आप वो तीसी स्टेज पर पहुंच है, तो यह जो हां, यह जो रेपिटेशन है, यह सिद्धी हासिल करने का एक तरीका है, तो इस नजरे से कभी नहीं देखा था, यह और आज, मैं और कुछ आए, आज सीखा हूं, मैं कुछ और आपकी वज़े से, कंटिनियो, कंटिनियो, बहुत वेरी नाइस टॉप, यह सो आप बोल रहे थे, रेपिटेशन है, यह जो एक मनुष्य मात्र की कमजूरी होती है, तो जो साधरन मनुष है, वो तो इस कमजूरी से दब जाता है या उसके तहती अपना जीवन गुदार देता है, और जो समझ पाते हैं, वो अपने इस कमजूरी को ताकत बना दे, तो रज़साब उनमें से हैं, जिन्होंने इसको अपनी कमजूरी को, अपने बिंडू के प्रती जो उनका एक बच्पन का अनकॉंशिस लगाव, उनके सा तुछ नूटना के आफ़ी दस साल में प्रकट होता है, तो वो बिंडू वापस लोटता है, जो साथ साल के थे और जब बिंडू के हुगे, तो मतलब कम लिए यह सबस्विशन से हम यह चाह बन को इपकता रहा, जब भी आप यह कहते हो, मुझे बहुत यह अच्छा रहा, यह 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 पकता रहा यह बहुत अच्छा एडिया है और दूसरा भी हम देखते हैं कि रर्ण साब की चित्रों में इस तरह का जो बिंदू है जो चाहिए वो फ्रेंस लेंसकिप कर रहे हैं उसमें सूरच की तरह वो अपियर हो रहा है जो राइस्तान की इस काम है उनमें भी सूरच की तरह वो अपियर हो रहा है यह एक बिंदू वहां पर मौजूद है ही लगातार उनके चित्रों में आप उसकी उपरस्टिती देखते हैं किन्तु उसको वो रजिस्टर करते हैं अपने बिंदू सीरीज में जहां पर वो एक्षिप करते हैं कि यह जो फोकस करने के कि लिए एक मात्र जो मेरको धंग दिखाई देता है वो बिंदू है और वो फिर बिंदू को हर जगा दिखना शुरू कर देते हैं वो कई तानों पर उस बिंदू की मौजूद्गी को महसूस करते हैं और फिर उसको paint भी करते हैं बिंदू नाच वही एक धंग है वही एक चित्र है या एक जल बिंदू एक चित्र है मतलब ऐसे उन्होंने बिंदू को कि तरही जगे इन्वेंट भी किया जो यह वेरी क्लियर आर्टिकुलेशन ऑफ एन आइडिया अभी जब भी मैं I think बहुत लोगों को समझ आएगा कि यह यह योगा स्टुडियो या यह स्पिरिच्वालिटी या यह सेल्फ या इगो के साथ क्यों इतना रिलेट है यह यह आप्टिकुलेशन बहुत ही क्लियर था ऐसा हम अपने पॉड़कास का अल्मोस्ट एंड तक आए I just want to ask you आपके हिसाब से do you feel that you would like to share any any personal trivia that nobody knows about Raza sahab you know I know you went to France to meet him multiple times and that you know you have a very close relationship with him you are you are you are you are a board of director on the Raza foundation yes one of the trustees one the trustees so what was I want to also ask you if you would if you would be okay enough to answer it what was what is the principle uh uh found you know the reason to start the Raza foundation like what is the what is the mission of the Raza foundation and how do you and also I want to ask you if you want to narrate any story about Raza sahab so that the next generation can also know a little bit more about SH Raza something personal something that he told you something you learned from as a student you know you learned from him anything yeah a lot of people have been like this and he was a very wise man and and you are with them that you have to learn all of the things that you have to learn in the circumstances in which they have to do their own what they have to do their own painting को स्टेच करने से लेकर फ्रींटिंग बन जाने के बाना र становится काम तो और शुब देख सकते थे कि वह फिर वह काटना originelanaります अप्लब उसके सारे उपकरण उन्होंने अपने घर में करते थे और वो सब चीजें बहुत ही करते थे और वो बीदिंग करने के बाद पेंटिंग देख करके वो खुश होते थे और कहते थे कि ये ऐसा लगता है कि अब एक तुलन को गुवर टोड़ाया गया तो वो जो एक उसकी सुन्दर्सा है उसको न सिब महसूस करते थे बलकि उसको शेयर भी करते थे तो ये उनका अपना धंग था और मेरे क्याल से मैंने उनको इतना नियमित रूप से काम करने वाला पाया कि वो सुबा से लेकर कि आख तक अपना काम अपने स्टूडियो में अपने चित्रों के साथ है और पेंट यह नहीं दगाता है इतना फोकस कोई अगर चित्र का दूसरा दिखना ही देता है तो वो हुसें साब मगर हुसें साब तो हैं बहुती खिलंदरे धंग से पेंट कर रहे होऊते हैं वो कहीं भी पेंट कर रहे होऊते हैं अपर विले तीचि एक अपने नियमित स्टूडियो प्रैक्रीस बैठ करके चित्र बना ना तो सुबा आठ ज़ए से एंटर वे तो डो फ़र खाने तक और फिर खान एक बार तीन बज़े जब आईग को तो फिर आख क मेरे ख्याल से जैसे एक डॉक्टर प्रैक्सिस करता है तो सुबह से अपने क्लीनिक में शाल तक बैठता है और हमारे हाँ पर ऐसा होता है कि बहुत सारे शिप्तकार साल में एक पेंटिंग करते हैं और बोलते में पेंट हैं हम तो उनका कोई समय नहीं है अपने पेंटिंग से और वो एक लगातर जरूरत को महसूस भी निए पकरते हैं कि उनको पेंट करना चाहिए और दूसी सरवा में देखते हैं जासे ही प्तकार को लगातर पेंट करते हैं और इसी पिर चित्र जो है उन्से बात करने लगते हैं रंग जो है शपात करने लगते हैं या रंग अपना सुभाव प्रकट करने लगते हैं उनके सामने जो वो फिर इस्तमाल करते हैं अपने सिख्रों में तो ये एक बड़ी उनके इच्छी बात थी और उनके दितर एक बड़ा दज़्वा था युवा कलातारों को सपोर्ट करन छो उनके अपने जवाने के मुश्किल दिनों की या याज करन बना था हैं रजा साहब के कोई मुझे मुझे तो नहीं लगता कि रजा साहब मुश्किल दौर से गुजरे होंगे आर्टिस्टिकली वो तो बहुत ही यंग एड़ से बड़े पौपिलर आर्टिस्ट थे कल्यांट से स्टूडियो कहा हुथ है मोहन स्टूडियो में चालिज रुपए की नौकरी करते थे डिजाइन रिली है अच्छा एक बहां यह मुझे पता नहीं अच्छा मतलब डिटीपी ऑपरेटर जैसे डिजाइनिंग का पब्लिशिंग हाउश पहले हाँ की डिजाइन बनाना होता था था ना सब चीजे बना करके फिर बार में चक्छ में आती थे तो यह वहाँ पर इस्टूडियो में नौकरी करते थे और चालिज सुबह इनको मिलते थे और इनकी पत्नी और इनकी मदर इनके साथ कल्यान में रह तो उन्होंने जूट बोल करके उनका अपना प्रेंटिंग खरीदा सौ रुपे दिये कि मेरी बेहन के लिए मेरी बहन ने कहा तुमारा प्रेंटिंग करीदने का और सौ रुपे उनको दिये ताकि वह अपने पत्नी के लिए दवाई लेके जाएं, ये इतने शाहिस्ता थे कि अपनी तकलीफों का विक्र नहीं करते थे, उन बताते थे, मेरा फिर आर्ट स्कूल में मेरी मैं डिप्लोमा में था, डिग्री में नहीं था, तो मुझे थिहरी नहीं थी, तो मुझे अभी समझ में आ कि मेरा मेरा जो हिस्ट्री है, वो क्लियर नहीं है, वो आई डिन नो था, इस बहुत ही बहुत ही मुझेल समय उन्हों ने गुजा रहा है, इसमें उनके पास बिल्कुल ही कुछ पैसे नहीं होते हैं, कैसे खाना है, कैसे अपने पत्मियों, माँ, अपने लिए, खुद के लिए, और फिर मकान का तिराएब, और वो सब चीजें भी लगी थी आप उनके साथ रहकर क्या सिखे हो, जो आप अपने प्रैक्टिस में, you know, we'll end on this subject, on what is the point, what you have learned over the years मतलब जब मेरा, मेरी जो बच्पन की जैसे गुरू थी, वो बहनु अथाया मैडम थी, मेरी पडोसी थी, बामे में, कॉस्चिम डिजाइनर थी, तो मैंने उनसे बहुत सीखा है, मतलब बहुत, मतलब और, not just color, not just painting, वो जे जे स्कूल अर्ट से थी, तो मेरी जो, और मैं चोटा था, तब से मैं, पंदरा साल से उनके साथ, धीरे-धीरे देख रहा हूँ कि मतलब, एक कलाकार, एक क्रेटिव इंसान कैसे अपने आपको, you know, hold करता है, how they process themselves, you know, refine themselves, so what have you learned, I wanted to ask you, what have you learned? दरा साथ से बहुत सारी सीज़ें, ठीकी, मगर जो खास बात, जो मेरे लिए important है, वो रंग है, और रंग लगाना जो सीचना है, वो मेरे लिए बहुत-बहुत पूल था, तो वो मैंने उनको काम करते हैं, देखते हैं, वो सीखाते कुछ नहीं थे, आपको सीखना था, वो तो कभी भी कुछ नहीं कहें, कि और कोई भी ऐसा था, मतलब जैसे हमारे ऐकॉलेजिशी जब हम पढ़ते थे, तो सखेना सार आमे कुछ छिखाते नहीं, वो तो दिवास्चेच कहते हैं, और आपको बढ़ चीखना है, तो आपको अगर एखना है तो आपको उनको सिखाना नहीं था तो ऐसे बहुत सारी कीज़ें देखी में उसमें से रंग लगा न तीखना मेरे बहुत इंपार्टिन खाव वो मैं से खाव तो इसके बाद यह एक ही इंटर्व्यू होगा जो सब रजा समझ पाएंगे नहीं बहुत खुल के बोला आपने बहुत ही प्यार से बोला बहुत ही मेरे क्वेस्टिन मैं खुद एक्चली तीन या चार बहुत इंपॉर्टन कॉंसेट्स अनलॉक किया हूँ मेरे मेरे अगा यह पॉड़कास्त तु बनेगा वा इस फाइफ पॉर इस विए प्लओतशन प्लओ ढब तोетсяॉए जो प्टीर तो इनीजिए आइथ जैजिए प्लओतशस्स यह executive पॉड़कास्त बनेगा थैंक्यों जैंक्यों थैंक्यों थैंक्यों सू मच्झ ओम्झाइग बयाया बाय बाय या बाय प्लेजर कर दो